हेलो दोस्तों, आप सभी को हमारे इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों मैं शिवम अपने YouTube channel technical Shivam पे स्वागत करता हूं। दोस्तों आज इस video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने मोबाइल फोन के अंदर आप device connection setting कैसे यूज कर सकते हैं और ये सेटिंग आपको गूगल के अंदर देखने को मिल जाती है। तो इस सेटिंग से क्या होता है और इस सेटिंग के अंदर आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, इन्हें कैसे यूज किया जाता है और कैसे इन्हें अपने मोबाइल फोन के अंदर इस्तेमाल करेंगे, वही मैं आपको पूरा डिटेल्स में बताने वाला हूं। तो चलो दोस्तों आज का वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए। अब आपको करना क्या है, अपने मोबाइल फोन के अंदर गूगल ओपन कर लेना है, यहाँ पे नीचे आना है, यहाँ पे देखने को मिलेगा device connection setting, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे देखने को मिल जाता है कॉस्ट मीडिया कंट्रोल, यानी कि अपने डिवाइस के अंदर आप कॉस्ट मीडिया कंट्रोल यानी कि कॉस्ट मीडिया को आप कंट्रोल कर सकते हैं। यानी कि आपने कॉस्ट सेटिंग के बारे में तो सुना ही होगा कि कॉस्ट सेटिंग से आपके डिवाइस को कंट्रोल किया जा सकता है, आपके डिवाइस को आपके डिवाइस के अंदर जितना सारा यानी कि स्क्रीन है, जैसे आपका स्क्रीन ये चल रहा है तो इसी स्क्रीन को किसी दूसरे मोबाइल फोन के अंदर भी देख सकते हैं इस सेटिंग से। तो कैसे देख सकते हैं, तो ये आपको कॉस्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जब आप अपने मोबाइल फोन के स्क्रीन को नीचे करते हैं तो ये कॉस्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ से अपने स्क्रीन को आप कॉस्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखने को मिलेगा, आपको इस पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको एक सेटिंग देखने को मिल जाती है, media control for cost device, यानी कि अगर आप इस सेटिंग को यहाँ पे ऑन कर देते हैं तो क्या होता है कि जब आपके मोबाइल फोन के अंदर कोई दूसरा बंदा आपके स्क्रीन को कॉस्ट करना चाहेगा, उसे कंट्रोल करना चाहेगा, तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा और वहां पे जब आप उसे अलाउ करेंगे तभी आप कोई दूसरा बंदा आपके मोबाइल फोन को यानी कि स्क्रीन को कॉस्ट कर सकता है, आपके मोबाइल फोन की स्क्रीन को अपने मोबाइल फोन के अंदर देख सकता है। तो इस सेटिंग को आप अच्छे से यूज कर सकते हैं और ये सेटिंग आपके लिए बहुत ही यूजफुल है, क्योंकि दोस्तों आपके मोबाइल फोन के स्क्रीन कौन-कौन दूसरा बंदा देखता है या किसी कोई दूसरा बंदा हैक करना चाहता है कि आप अपने मोबाइल फोन के अंदर क्या-क्या करते हैं, तो दोस्तों आप वहां पे इस सेटिंग को यूज कर सकते हैं। जैसा यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे देखने को मिलेगा, यहाँ पे अधिसूचना के माध्यम से कॉस्ट उपकरणों से मीडिया को नियंत्रित करेगा, यानी कि जब किसी कोई दूसरा बंदा आपके डिवाइस के कॉस्ट को कंट्रोल करेगा तो यहाँ पे आपके सामने एक नोटिफिकेशन आएगा, उसे जब तक आप इनेबल नहीं करेंगे तब तक कोई दूसरा बंदा आपके स्क्रीन को कॉस्ट नहीं कर सकता। उसके बाद बैक करना है, यहाँ पे देखने को मिलेगा डिवाइसेस सेटिंग, आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखने को मिल जाता है शो नोटिफिकेशन। तो ये नोटिफिकेशन तब आपको मिलता है when device are near by, यानी कि जब अपने मोबाइल फोन के अंदर नियर बाई ऑप्शन को यूज करते हैं, नियर बाई से यहाँ पे देखने को मिल जाता है आपको नियर बाई ऑप्शन। जब इस ऑप्शन को आप यूज करते हैं, कहीं पर भी डाटा ट्रांसफर करते हैं, उसके बाद अगर आपका नियर बाई ऑप्शन यूज है, ओपन है और किसी दूसरे मोबाइल फोन के अंदर भी ओपन है ये नियर बाई ऑप्शन, तो उसका नोटिफिकेशन यहाँ पे आपको मिल जाएगा और यहाँ पे सेव्ड अवेलेबल यानी कि यहाँ पे सेव भी हो जाएगा और यहाँ पे आपके सारे के सारे यहाँ पे near by mobile phone device यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं, जिन जिन मोबाइल फोन से अपने नियर बाई को कनेक्ट करते हैं, अपना डाटा शेयर करते हैं और यहाँ पे नियर बाई को शेयर की तरह यूज किया जाता है।
उसके बाद बैक आना है और यहाँ पे देखने को मिलेगा नियर बाई शेयर। अगर आप इसे यूज करना चाहते हो तो आप इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पे आप इसे ऑन कर दीजिए और अपने डाटा को आप शेयर हिट की तरह, शेयर मी की तरह आप यूज कर सकते हैं। तो ऐसे अपने मोबाइल फोन के अंदर यहाँ पे देखने को मिलेगा device connection setting को यूज करते हैं और आप भी अपने गूगल के अंदर इस सेटिंग को इसी प्रकार यूज कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।